तो तुम्हारी बोडी मसल लूस करेगी, मसल लॉस होगा, तो मसल मेंटेन करने के लिए, इंट्रा वर्काउट, पोस्ट वर्काउट, प्री वर्काउट, ऐसे करके, तुम्हारी बोडी मसल लॉस, क्या कटिंग डायट करने पर, आपके मसल लॉस होंगे, फैट लॉस करते टेम, आपका मसल जो भी आपने गेन किया है, उसमें थोड़ा बात लूस हो जाता है, तो क्या होता है, ऐसा होता है कि नहीं, यह पूरा टॉपिक इस वीडियो में मैं कवर कर दूँगा, लेकिन उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजए, उस बेल आइकोन को प्लीज प्रेस कर दीजए, बता है, उससे तो मसल लॉस बिल्कुल ने होगा, जो भी उदर बोलता है कि मसल लॉस होगा, उसने सुना है, लेकिन उसने किया नहीं है, वैसे कभी, क्योंकि मैंने खुद किया है, मैंने मेरे पहले कॉंटेश्ट को आराउंड त्री मंद्स जीरो कार्ब था, जीरो कार्ब, जीरो फैट, लोग बोलते हैं, नाई, इस इंपोसिब, यू एफ टो एफ टो एफ येल्दी फैट, तो महारा ब्रेन फंक्चिन आए अचा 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 मेरे कुछ फरक नहीं पड़ाता हुस्ते, तो मुझे कुछ नाउलेज नहीं था हुस्ते, मेरे पहल तीन मेने में मैं इतना डिपलूड हुआ था कि ओल्मोस कॉंटेस्ट के चार दिन बात तक मैं खाते खाते फुल नहीं हो रहा था, इतना डिपलूड था, लेकिन मेरा मसल लॉस हुआ नहीं, तो ये जो भी लोग बोल रहे हैं कि मसल लॉस होगा, आप फैट लॉस पर है तो ये बिल्कुल गलत बात है, मसल लॉस क्यों होता है और आपको कैसे लगता है कि मसल लॉस हो रहा है, ये होता है, कैसे होता है मैं बताता हूँ आपको, जब भी आप डायेट करते हैं, कटिंग फेस करते हैं, फैट लॉस के लिए जाते हैं, then you are coming down on your carbohydrates, जो आप carbohydrates खा रहे हैं जो आपका carbohydrates food source है, उसमें आप नीचे आ रहे हैं क्योंकि आपको बाडी को fat loss करना है, तो तबी क्या होता है, मसल के अंदर glycosin कम होता है, तो जो भी आप carbohydrates खा रहे हैं, तो मसल के अंदर तो कम होगा, तो थोड़े मसल श्रिंक हो जाता है, the muscle will shrink a bit, muscle loss ने होगा, वो सिर्फ श्रिंक होगे, क्योंकि आप carbohydrates कम खा रहे हैं, जबी भी आप carbohydrates फिर से खाते हैं, आपने देखा रहे हैं कि bodybuilders pre contest दो तीन दिन पहले से carb load करते हैं, वो muscle को fuller करने के लिए, अगर आपने ऐसा कुछ नहीं किया है, तो आपने खुद देखा रहेगा, अगर आप contest किया हैं पहले, तो competition के दो से तीन दिन के बाद में आप fuller लगने लगते हो, vascularity बढ़ती हैं, मतलब फिर से एकदम मस दिखते हो, तो ये क्यों होता है, कि contest preparation fat loss पर आप carbohydrates कम खाते रहते हैं, बाद में अपने carbohydrates खाया है, muscle के अंदर जाके, muscle full दिख रहे, muscle loss नही करता है, तो ये मैं भी करता हूँ, सुनिए, सच बात है, तो कैसा रहता है, कि मैं supplements बेचता हूँ, खुद भी, तो मेरे सामने जो भी client आता है, तो मैं उसको बोलता हूँ, कि muscle loss नहीं होता है, ऐसा ऐसा रहता है, तो वो बिलकुल सुनते नहीं थोड़े, बद तो सुनते है मेरे बात, तो मैं कुछ extra उनको नहीं देता हूँ, जो नहीं सुनते हैं, मैं उनको क्या बोलता हूँ, कि देख, मतलब, जेनरल ही बता रहा हूँ, आपको, यह सामने करता हूँ, तो contest करने वाला है, कोई भी आतो मेरे सामने, तो यह खाना चाहिए, यह food रहना चाहिए, यह उनने नहीं लिया, तो तुमारी बोड़ी मसल लूस करेगी, मसल लॉस होगा, सो मसल मेंटेन करने के लिए, इंट्रा वर्काउट, पोस्ट वर्काउट, प्री वर्काउट, ऐसे करके, दो-तिन चिपका देते हैं, मैंने सभी चिपकाते हैं, यह सब बिजनस, ऐसा ही है, सब बिजनस, तो जब भी आप सामने वाले बोलते हो कि अभी मसल लॉस होगा डायेट पर, तो उसकी फटके इतनी हो जाती है, तो वो डर के मारे, और अपने 4-5,000 रुपे ज्यादा इन्वेस्ट करेगा आपके पास, और कुछ नहीं चाहिए, वो लेके चला जाएगा, तो यह सप्लिमेंट बेचने वाले, आपके दिमाख में डाले, कि फैट लॉस पे टाइम पर आपके मसल लॉस होगा, तो यह सा बिलकुल नहीं होता है, अपना टेंशन मत लीजिए, अगर वीडियो अच्छा लगा हुआ, हिट लाइक बटन, और दोंट फोगेट तो सब्सक्राइ टोन चनल and please do follow me on Instagram for daily updates, I'll be helping